नेक्स्ट क्वेश्चन है, how long will it take for a sum of money invested at five percent per annual at simple interest to increase its value by forty percent. देखिए सिंपल सा क्वेश्चन है। रेट का मतलब क्या होता है? रेट का मतलब होता है इंटरेस्ट पर हंड्रेड रुपीज़, ठीक है, ईयरली, ठीक है। तो रेट दिया हुआ पाँच परसेंट, यानी सौ रुपये के ऊपर हर साल पाँच रुपये बढ़ेंगे, ठीक है, सौ रुपये के ऊपर पाँच रुपये बढ़ेंगे, बट सौ रुपये के ऊपर हमें कितना बढ़ाना है? चालीस परसेंट। तो मुझे सौ रुपये के ऊपर चालीस रुपये चाहिए, तो एक साल में मिल रहे हैं पाँच रुपये, तो चालीस कितने साल में मिलेंगे? आठ पंजू चालीस, यानी आठ साल। तो ऑप्शन जो डी है वो हमारा सही आंसर है। या फिर दूसरा तरीका ये है, मान लीजिए हमारी जो प्रिंसिपल है वो है हंड्रेड रुपीज़, जो हमारा जो मूलधन है वो हंड्रेड रुपीज़ है, ठीक है। पर एनुअल का मतलब टाइम की वैल्यू एक दे रखी है, तो simple interest कितना आएगा? मूलधन गुणा दर गुणा समय बटे सौ, यानी सिंपल है पाँच रुपये। ब्याज एक्चुअल में कितना चाहिए? फोर्टी परसेंट, तो सौ का फोर्टी परसेंट कितना आ गया? चालीस रुपये। तो पाँच रुपये ब्याज मुझे एक साल में मिल रहा है, मुझे चाहिए चालीस रुपये ब्याज, तो वो कितने साल में मिलेगा? आठ साल में मिले-, मिलेगा, ठीक है। simple interest ना इक-, इक-, हर साल इक्वल अमाउंट में मिल, मिलता है, ठीक है ना। तो ऑप्शन जो डी है वो सही आंसर है।